नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में टाटा पावर स्टॉक को डिस्कस करेंगे। इस समय जो बाजार है वो भी ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है और जो हमारा टाटा पावर है ये भी ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है। अगर आपको याद हो तो हमने कहा कि 462 का जो ब्रेकआउट है वो कंफर्मेशन है इस स्टॉक में 520, 580 जैसे लेवल्स को एक्सपेक्ट करने के लिए। इस समय जो कंपनी ने अपने हाई बनाए, ये आज का भी हाई है 491.80, ये इस साल का भी हाई है। और यहाँ देखेंगे आज का हाई तो लगभग वन नाइन, अ, फोर नाइन्टी फोर का रहा, अ, और ये जो 494 है ये आज का भी हाई है, साल का भी हाई है और अब तक के समय का यानी ऑल टाइम का भी हाई है। तो ये तेजी के, अ, साथ ही आगे के ट्रेंड को समझे इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम जो कि बिल्कुल फ्री है उसको ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। यहाँ देखेंगे तो इस समय, अ, मॉर्गन स्टैनली ने टाटा पावर को 577 यानी 23% अपसाइड एक्सपेक्ट करे हैं। सभी यहाँ अपडेट आपको फ्री में मिलेगा। मैं काफी पहले से ही देखेंगे कि टाटा पावर, अ, का एक रिपोर्ट आया है जहाँ फायर के इंसिडेंट हुए हैं, लेकिन हमने कहा कि ट्रेंड स्ट्रांग है, कुछ भी इंपैक्ट नहीं होगा और यही कारण है कि मैं कह रहा हूं कि इसको आप ज्वाइन करें। यहाँ रिसेंट की डिलीवरी तो बेटर दिख ही रही है, टेक्निकल भी देखेंगे तो बेटर दिख रहा है। अपडेट देखा जाए तो ये हमने देखा था कि कोल के डिस्प्यूट को लेकर के जो आर्बिट्रेशन केस, अ, चल रहे थे वो भी शट आउट होते दिखे। इसके अलावा एक फायर इंसिडेंट वाले अपडेट थे और उसके बाद देखेंगे तो 530 यानी 530 के लेवल्स जो, अ, मोतीलाल ओसवाल ने दिए वो भी हमने डिस्कस करा। इसके अलावा देखेंगे the Tata group stock powers itself to be a record high post upgrade. यही टाटा पावर में जो अपग्रेडेशन मॉर्गन स्टैनली का आया है जो कि मैंने आपको यहाँ पे दिखाया, इसी को लेकर के बातें की जा रही हैं। जो वॉल्यूम देखेंगे आज 226 करोड़ का वॉल्यूम है और इसी वॉल्यूम में 10 लाख बायर है, 27 लाख सेलर है। बायर के कंपैरेटिवली सेलर 2 टाइम्स है। उसके बाद भी जिस प्रकार के स्टॉक अपर लेवल में ट्रेड करते दिख रहा है ठीक ठाक वॉल्यूम के साथ, मतलब है कि स्ट्रेंथ स्ट्रांग है, नंबर्स ऑफ सेलर तो ज्यादा है, लेकिन अगर कैपेबिलिटी की बात की जाए तो buyer driven, uh, Tata power stock दिख रहा है। अब ये रेंज था, जब इसने 460 के लेवल को ही ब्रेकआउट करा तो हमने आपको क्या कहा कि मेरे व्यूज स्ट्रांग है। अब ये स्ट्रांग व्यूज 520 और 570 जो मॉर्गन स्टैनली का टारगेट है, मेरे भी एक्सपेक्टेशन है। जब तक मिनिमम ये स्टॉक 470 के नीचे की वीकली क्लोजिंग नहीं दे, हर डीप एक अपॉर्चुनिटी होने वाला है।